तो आज हम बात करेंगे आइटि-ईडेमो एक्जाम के बारे में । जह आम WAS स्टेनोगराफर का एक्जाम होगा 2021 में बैक और जिनोंने 2020 में फौरम अबराता वह 2021 में एक्जाम देंगे तो कैसे exam होगा online exam कैसे होगा तो इस चीज़ को हम आज discuss करेंगे तो दिखिए सबसे पहले demo करने के लिए जो demo website है वो हमारी mozilla firefox पर ही काम करेगी क्योंकि chrome और explorer बगएरा में आप उसको चलाने की कोसिस करेंगे तो वो अच्छे से काम नहीं करेगी तो अपनी computer में mozilla firefox ओपन कर लें अगर नहीं है तो उस software को आप install कर लें तो देगे मेरे computer में यह mozilla firefox है तो मैं इसको ओपन करता हूं देखिए मेरा mozilla firefox ओपन हो गया इसमें आप मैं google टाइप करता हूं अब उसके बाद मैं यहाँ पर टाइप करता हूं MPI T I I T I CVT exam यहाँ पर आप भी टाइप कीजिए यही और देखिए आपके सामने यह एक साइड ओपन होके आ जाएगी MPI T I फिर सिद्धिया MPI T I CVT exam.in यह वाली तो आप MPI T I यह लिखके आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए उसके बाद आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होके आ कंपने हैं तो यहाँ पर हम इस टैनों से रेलेटेड रही बात करेंगे तो कि इस टैनों का ही एक करके चेक करेंगे कि तो देखे इस तेनों के जो practical है उसमें मैं बता दूँ हमारा job फर्ष्ट से लेकर 5 तक होता है job फर्ष्ट में typing second में letter और third में table 4 में 80 WPM की dictation और 5 में 100 WPM की dictation लिखनी होती है हमारे दो दिन एक्जाम होंगे job फर्ष्ट, second, third का पहले दिन और दूसरे दिन job 4 और 5 का याने 80 और 100 का दूसरे दिन exam वो का ठीक है तो हम मैं इस टेनों के practical mock link है इस पर click करता हूँ आप भी इसी पर click करें उसके बाद हमारे सामने की ये नया page खुल के आगया है तो देखे आपकी जो ITI zone है आपका जो जैसे मुरेना हमारा मुरेना है मुरेना select करेंगे और फिर आप अपनी ITI का ना जिस ITI से आपका forum वरा गया है उस手 साइट आई का नाम select करें तो अगर आपको अपनी ITI का नाम नहीं पता है तो आपकी admit card पर आपकी admit card पर नाम होगा ठीक है तो जैसे मेरा BRM College यानि BRM Private ITI तो मैं इसको select करता हूँ उसके बार roll number आपका जो भी admit card पर roll number है उसको इसमें डालिए तो मैं demo के लिए ये 1 से लेकर 5 तक लिख देता हूँ और नाम मैं demo में वैसे डाल देता हूँ आपका जो भी admit card पर नाम है उस नाम को इसमें टाइप करके submit कर दीजिए तो देखिए ये पूरे column है इनको बनने के बाद हम submit पर click करेंगे उसके बाद हमारे सामने है कि ये नया page उपन हो गया जाएगा अब इसमें कह रहा है instruction before starting typing start typing तो देखिए अगर आपके computer में मंगल फॉंट नहीं है तो यह बता रहा है कि आप यहां से download कीजिए और इसको install कीजिए और रिमेंगेंशन और गयल पर मंगल फॉंट वर्क करेगा तो देखिए इस्टेनों हमारी होती है वो इंदी और इंग्लिस की होती है तो इंग्लिस से हमको कुछ करना नहीं है हमें इंदी स्टेनों ग्राफर वाले तो हम इंदी से related ही जानकारी रखेंगे फिलाल वैसे इंग्लिस और इंदी सेंप प्रोसेसर डेमो की तो उसमें कुछ नहीं है बस language का अंतर है तो देखिए हम पहले दिन के इसके बाद हमें यहां पर अपना roll number submit करना होगा आपका जो भी roll number है वो फिर उसके बाद दूसरे कॉलम में इसमें password तीसरे में pin number तो देखिए यह password और pin number है तो यह हमें college में ही मिल जाएंगे जहांपर हमारा exam होगा तो वो बता देंगे जिसकी डूटी होगी उसमें तो इस चीज को वहां पर ही हम बढ़ देंगे जब बताएंगे तो उसके बाद रोल नमर बगएर आपना पासवर्ट पर डाल गए सम्मेट पर क्लिक कर दें फिर हमारे सामने केंडिडेट फ्रोफाल डेटेल आजाएगी यहां पर आपका फोटो होगा है और यह रोल नमर आपका होगा और केंडिड़ आपका नाम होगा फादर स्नेम होगा डेट अब पर तुछल के अंगर गलत है तो बैक टू लौग इंपर करें तो मेरा सही है तो मैं पर डिक करता हूं उसके बाद हो एक हमारे सामने फिर से ये कि ऑप्षन खुलके आ गया है तो यहां पर पूछ रहा है आपका जो लेंग्विज और टैपिंग टेस्ट जैसे आप मंगल फॉंट या कुर्ति देव पर कौन से पर करते हैं अभी फिलाल इसमें एक ही है पिछली साल दो अप्षन आते थे इसमें कुर्ति देव और मंगल फ पर क्लिक करता हूं उसके बाद यहां पर कुछ इंस्ट्रेक्शन थे कि यहां पर कह रहे रहा है जो टैपिंग की टैमिंग है वह 10 मिनट ही रहेगी एकजम में और यहां पर यह से रहेगी टैपिंग का कीवोड आपको यह देखे यहां पर दिख रहा है जो आप मंगल फॉ आपने मेंटर को टाइप कर लेते हैं जैसे 300 वर्ड के आसपास आपका मेंटर रहेगा इसमें 300 वर्ड प्लस रहेंगे 330 या 40 वर्ड रहेंगे यानि 35 की स्पीड चाहिए कम से कम यहां पर टाइपिंग करने के लिए घर पर तो आपकी 45 होनी चाहिए कोचिंग वगरा कॉलेज अगर आप जहां भी जाते हैं 40 45 पिलस होनी चाहिए तब यहां पर 35 की आसपास निकलेगी तो इस चीज़ का टाइपिंग स्पीड का थोड़ा ध्यान रगें और अगर आप अपनी टाइमिंग के अंदर टाइप कर लेते हैं मेंटर को तो आप इसमें सवधार भी कर सकते हैं यह गराए टाइपिंग टेस्ट के समय कंप्पूटर की निवन बटन है वो कौन-कौन से काम नहीं करके दो दिए इस के के प्पंशन की जदनी भी है टैप विं कि अगर आप इनको जवर्यस्ति पूसिस करें तो एक्जाम में कुछ गड़बल होती है तो उसके लिए आप समय जिम्मिदार हो सकते हैं तो इस चीज का आप ध्यान रखें उसके बाद कि हम नीचे आते हैं अब यहां पर कह रहा है कुछ और भी इंस्ट्रेक्शन है पिछली साल मैंने 2020 में बीडियो रेकॉर्ड किया था उसमें यह इंस्ट्रेक्शन नहीं थे और मुझे वैसे भी पता था क्योंकि मैंने खुद एक्जाम दिया था ओनलाइन इंग तो इसमें य इंटरनेट के तुरू ठीक है और यह कह रहा है इंटरनेट एक्सप्लोरर बिंड़ो को बंद करने की अनमती नहीं रही यानि हम जिससे सब्सक्राइब पर हमारा एक्जाम होगा वह बंद करने हम यहां से बंद नहीं करेंगे और यहां पर कह रहा है यह नेविगेशन बटन बंद रहेंगे इंटरनेट एक्सप्लोरर में तो ठीक है इस चीज का भी आप ध्यान रखें उसके बाद एक और चीज आप ध्यान रखें आपके कंप्यूटर में जैसे आप MS Word में मंगल फॉंट अल्ट सिप्ट दबाके लगात रखें तो मैंने अल्ट सिप्ट द्वा दिया अपना मेरे मेरा आ गया मंगल फॉंट यहां पर आपको दिख रहा होगा तो इस चीज का आप ध्यान रखें अब मैं इस पर क्लिक करता हूं मेरा दस मिनट का टाइपिंग वाला मेंटर शुरू हजाएगा अब मैं टाइप करता हूं विश्व स्वास्त संगतान के वैश्व वैश्वेक आपड़ों के अनुसार दुनिया के बीश सरवादिक प्रदू सिद्ध सेहरों में भारत के चौदे सेहरों का सामिर होना इस देश के नागरतों के स्वास्त के लिए गंभी चुन्ता का जिसे है सारे के सारे शहर उत्तर महारत के हैं और उनमें कानपुर का नंबर उपर है गोर तलब है कि कानपुर वह सेहर है जहां अध्योगे का विकास तपर हो चुका है पिछले साल की सूची में इरान का सहर सरो से उपर था लेकिन अगर बहारत इस दोर में आगे निकला है तो इसके दो खार्ण संभव है या तो हमारे यहां प्रदूसर नियंद्र प्रदूसर नियंद्र ने लापर वाही है या या फिर प्रदूसर को हम अपने वाली मशीने मुस्तेरी से नहीं लगाई गई हैं निश्चित तोर पर दिल्ली जो कि देश का सरवादिक प्रदूसर शहर करता था उसे पचार कर कानपुर का आगे निकलना इस बात की फूर इसारा करता है तो नियंद त्रड के तो नियंद त्रड के उपर करड़ इस्तापित इस्तापित हो और नहीं उसकी नियमों का क्रियान वयन हो रहा है इस इस्तिति के बाव जूद ना तो दिल्ली और एन सी आर की इस्तिती अच्छी है और नहीं वारा रसी कोमा आगरा श्रीनगर कोमा जैपुर जैपुर और जूद पूर की हालंकी अंत्र राष्ट्रिय शंगर्ठन ने इस बात को स्वीकार किया है कि भारत में एल पीजी गैस के कनेक्शन देने से लेकर सरकार की तरफ से पाई ये जा रहे हैं लेकिन सच्चाई यह भी है कि भारत में प्रदूसर से होने वाली सत्र लाथ मौतों का लग भग सात्वा हिस्सा है कभी भारत के प्रदान मंत्री ने यह गली भी थी कि हमें प्रदूसर और ग्यरीवी की मैं से एक को चुनना है जाहिर है कि भारत में गरीरी को दूर करने के करने के दिए प्रदू को चुना पर अब इसके दिए बदल चुकी है वातावरण से होने वाली बीमारी और मौतों का आकड़ा जिस गती से बढ़ रहा है उसे अर्थ या वस्ता पर अच्चे की बजाए बुरे असर दिखाई पढ़ेंगे हमारा मेंटर लग गया है मेरे पास एक मिनट बांकी है इसमें आई लाइट होके नहीं चलेगा यह चीज भी आप ध्यान रखेंगे अब इसमें आपके पास जो भी टाइम बचा है उसमें अपनी गलतियों को सुदार ले देगी जैसे मे वेरा कीबोर्ड गडवर्ड कर रहा है इस बज़ाए से मेरी तो इस चीजों को आप ध्यान रख लें और कहां पर है मेरी मिस्टिक कहीं पर चूट तो नहीं गया इस चीज को भी आप ध्यान रखें अभी देखें ऐसे मेरी आपनी गलतियां है टाइमिंग के अंदर सुदा सकते हैं तो मैं लाइन वाइल लाइन तेटता जा रहा हूं कि इंदूर है कि देखिए यहां पर में यह लगाई है यह गलत है लगातार नहीं लगाई गई है तो देखिए ऐसे मेरे गलतियों पर दिहां रखें हमेशा क्योंकि इसमें हमारी अब देखिए हमारा जो है ना टाइमिंग पूरी होगी थी तो मेंटर सम्मिट हो गया है अपने आप अब इस टॉपिक पर हम बात करते हैं थोड़ा जोब पस्ट पर दिए यह हमारा 300 प्लस बड़ वहां पर आएंगे और 35 की स्पीड आप मानके चलिए 35 की स्पीड पर आपको वहां पर मेंटर टाइप करना है इसमें आपकी पंद्रे गलती माफ रहेंगे इसके बात अगर आप एश्टा कलते हैं तो इसमें आपको फैल कर दिया जाएगा और यह जो फच्ट हमारा साट नंबर का रहेगा टाइपिंग टाइपिंग साट नंब कि इसमें पांच परसेंट गलती हम आप रहते हैं यानि 300 वर्ड का आपको पांच परसेंट निका लेंगे तो पंद्रे गलतिया निकलेंगे तो क्योंकि वहाँ पर लॉक रहेगा कट कोपी पेस्ट ठीक है अगर आपका इससे संबंदित और भी कोई कुश्चन है तो कमेंट में बता देना अब देखिए मेरे यहां पर एक यह मिश्टिक है तो ऐसे आप अपनी अंडर्ट टाइमिंग में मिश्टिक सुदार सकते है और देखिए जैसी हमारा यह मैंट्र सम्मिट हो जाएगा कोलेज में जहां पर आप सेंटर जिस सेंटर पर आप एक अंदर महाँ पर एक प्रिंट निकल आए जाएगा फोटोकॉंपी वाले पेश पर यह मैंट्र लिखा हुगा आपने क्या लिखा तापका नाम आजाएग का डेटा जाएगी ऐसे पूरी जानकारी उसके उपर लखी होगी और यह मैंटर लिखा होगा आपने जतना भी टाइप किया होगा वह और नीचे आपको सिगनेचर करवाए जाएंगे क्योंकि वह ओनलाइन चेक नहीं होंगे वह अपलाइन ही चेक होंगे प्रेंट आप निक बात करेंगे लेटर बनाना तो देखिए यह डेमो है ना मैंने अभी थोड़ी देर पहले देखा था इसमें टाइमिंग 30 मिनट मिलेंगे हमें वहां पर एक्जाम सेंटर में लेकिन डेमो में 10 मिनट दिया है तो मैं इसमें आपको टाइप करना नहीं बताऊंगा में और टाइमिंग है अपने पास 10 मिनट यहां पर है डेमो में तो होनी पाएगा ओफलाइन लेटर बनाके आपको बताऊंगा किसी दिन और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी ओफलाइन लेटर की तो देखिए यह ना हमारा जब फस्ट उटोमेटि सम्मिट हो गया है और वह सो रहा है हमको और अब इसके बाद हम प्रॉसीज प्रॉसीजड जोब टूपर करते हैं तो देखिए सेम बैसे फिर वह आ रहे हैं अब देखिए यहां पर करा आशलूपी हिंदी लेटर टाइपिंग परिच्छा 30 मिनट की अब दियोंगी परिच है तो आप लेटर की घी बात करते हैं लेटर बनाते हैं तो दीखिए मैं फिर से रेड़ीबेगए पर क्लिक करता हुआ या विन्जही मेरे सामने अब यहां गया मेरे पास टाइमिंग दस मिनेट दैद डैम में दस मिनट दिया आपकी कि बार तो हम पहले कि लिए टाइप करते तो देखिए यहां पर फंसन समझिए यह फंसन है इन से हमें बिलकुल भी छेड़कानी नहीं करनी है क्योंकि देना न इससे न इससे इन से भी नहीं हमको पंसन और न इस से इस टाइल से नॉर्मल फोंट साइज यह इधर चार और इदर यह e baldeane डिलिक अंडल लाइन और कि सबस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्रिप और यह कि लेंनमर लिश्ट भगरा ठीक है बुलेट भगरा इन से भी हमें कुछ नहीं करना है हमको फिनूज करने है करने हैं तो दीए इसको मैं ऑफ-लाइन बनाना सिखाऊंगा आपको किसी दिन तुम्हें इसको सेंटर में लेता हैं क्योंकि यहां पर सेंटर में लिखा है तो सेमें से वहां पर भी आपको करना है और एक बार फिर से बूल लाओं आप इससे छिड़कानी नहीं करें नहीं त इसमें जो फर्ट सेकेंड थर्ड में किसी एक में भी फैल होती है तो आप तीनों में फैल माने जाएंगे इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें तो मैं इस पर सेंटर पर क्लिक करता हूं उसके बाद मद्यप्रदेश शाशन उसके बाद कॉमा है को कॉमा फ्रेंट दवाओ इसमें लिखाना है सामान्य प्रसाशन विभाग उसके बाद कॉमा है मंत्राल है फिर एंटर दवाओ उसके बाद भोफाल तो दिए इस सेंटर में मैंने लिया था इसको अब यह मेरा लिग गया है अब मुझे यह पुफाल देनांक और यह डिट लिखनी है मुझे तो इसक लिए मैं क्या करूंगा इसमें एंटर लगाता हूं एंटर लगाया मैंने और इसको मैं लह लेता हूं राइट साइड है अब मैं इसको टाइप करता हूं वोफाल कॉमा देनांक अब अपनी सब्सक्राइब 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 अब एंटर दवाईए अब एंटर दवाने के बाद अब बोफाल के नीचे देखिए इधर हमें आना है लेफ्ट साइड में क्रमांक बकरा लिखना है तो अब हम लेफ्ट जेस्टिफाई का उप्यो करेंगे लेफ्ट में मैं आया अब यहां पर लिखता हूं मैं क्रमांक उसके बाद है डैस फिर हैस सत्रह पहतालीस उसके बाद है फिर डैस फॉर इस फिर इस लैस फिर तेइस अठारा तेइस 18 फिर उसके बाद है 06 फिर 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 9 अब उसके बाद हम एंटर दवाएंगे फिर इसमें लिकेंगे हम प्रती प्रति उसके बाद हम कॉमा तो उसके बाद फिर हम एंटर दबाएंगे यहां पर आपको ऐसा लग रहा होगा कि हम एक कॉरेंटल ले लेनी चाहिए तो ऐसा ले सकते हम सहेम की तरह अब दीगे प्रति लिखने के बाद फिर से हम एंटर लेंगे बाद कितना 2 एंटर ले ले दे हैं हम क्या करेंगे तो इम्डेंट करेंगे या से एक एक ही इंडेंट बोस्ता है एक ही इंडेंट का यूज़ drag provide शाक घानिएซ्रा यहां श्मस्ति कि अपर कि मुख्य कि एमेस वर्ड जैसे ही फंसन है इसमें कोई दूसरे नहीं है बस आप इस चीज का देहर रखें कि उससे चिड़कानी ना करें अगर आपने कर दी तो आप सुदार नहीं पाऊगे प्रमुक जैसा वहां पर लिखाए वैसा ही आपको टाइप करना है गलत है तो मतलब गलती टाइप करो सच्छिव मद्य प्रदेश शाशन पिर से एंटर समस्थ विवाग मंत्राल बोफाल फिर एंटर दवाओ समस्थ विवागातिया जाएच है समस्थ कलक्तर फिरंटर समस्थ मुक्य यकार्य आपकोब कर दो ओधिकारी तो कि अभिए पर एंटर अधिला पंचायत एफिर एंटर अब फिर हमें इसमें लेफ्ट साइड में जाने के लिए कि इस वाल इंडेंट का यूज करें कि विसे दू बिंदी उसके बाद बीच में डैस फिर टाइप करों मेंट वैसे मैंटरिस की नीचे से टाइप होता है यहां से टाइप पी सरकारी कार्या लेओं प्रस्तुत दस्ताल वेजों प्रक्रिया यह हो गया कि फिर से अंटर अब टाइप करते जाओं सासन कि द्यान यह बात लाई गई है कि त्राइप सरकारी कार्या लेओं में कोई भी आतना आप नद्राइप तन पत्र वेज आदि प्रस्तुत की जाने पर पर सम्मंदित लिपक द्वारा पावती पर अस्ताथ छर की जाकर दनांक लिकदी जाती कभी कभी तो जनांक भी नहीं लिकी जाती है इस परकार की प्राप्ति स्विक्रति से यह है प्रमाणित नहीं प्राप्ति श्विक्रति किस्प कर्याले ने दी है इस प्रकार की अधूरी पावती को प्रमाणित करना नहीं कर देखे हमारा टाइम पूरा हो गया है तो मैंने आपको बताया है इंडेंट और प्रेश्टी फाई का कि यह करना है कि किसी से हमें कोई मतलब नहीं है तो देखे मेरा दस मिनट का टाम पूरा हो गया अब हमारा जौब थाड़ा आएगा एकसल की टेबल स्वाल करने के लिए उसमें फॉर्मूली लगाने होंगे तो एकसल टेबल हम चार पात तरह की बाद में ऑफ-लाइन स्वा लेटर बनाऊंगा इसी लेंग्वेज में इसी मेंटर पर ठीक है तो हम बेट कर रहे हैं आप एसी सेम लेटर सम्मिट हो गया तो लेटर का भी एक प्रिंट अंकल गया जाएगा उस पर आपने जो टाइप किया है वह एक टाइप हो गया जाएगा वहां पर आपको सिगनेचर करने है पहले आफ-लाइन में आपको कॉपी मिलती थी हिंदी टांसलेट के लिए सेम ऐसे ही यह समझो कि यह हमारी कॉपी है इस्टूडेंट के उसपर सिगनेचर होते हैं और नाम बगएर आपका रोल नमर बगएरा भी आता है डेट बगएरा टाइमिंग भी आती है तो दो मिनट का वेट कर रहे हैं अभी देखें मैं बात करता हूं इसकी अब एक्सल सीट पर आप क्या करेंगे जब हम एक्सल सीट सॉम्भ करेंगे तो कम्प्यूटर का वहाँ पर जाए तो डांलोट फोल्डर है पूरा डलीट कर दो शीदी बात ठीक है वहां पर क्लीन कर देना है आपको वहाँ पर जाएं तो जो भी डाटा है डांलोट फोल्डर में उधिलेट कर तो ज्यादा तर स्टुडेंट के एक्सल्ट जो आप से पहले स्टुडेंट एक्जाम बगरा दे जाएंगे उनका ही टेवल बगरा रहेगा कि तो कि चुगदे सेकंड है इसमें भी हमको 30 मिनट मिलेंगे यह 20 नम्मर की होती है कि मैं जोब 3 पर क्लिक करता हूं कि तो यहां पर ऐसे आपका नाम बगर आ जाएगा अब यहां पर कहरा है टेबल कि यहां पर डाउनलूड फाइल नेम यानि आप जो टेवल डाउनलूड कर रहे हैं यहां पर पहले सब मैं कुछ बात अखर लेता हूं कि आपको यहां पर किलिक करना है किक ओन डाउनलोड फाइल इसे पर किलिक करना ठीक है किसी भी फोल्डर में अपने में करना है और और वाचल सीट फिर सॉल्व करके उसको सेब करना है सेब दवाई प्रोसेसिंग कंट्रोल इस तो देखें यहां पर open with न करके save करें इस चीज का आप ध्यान रखें और save करते टाइम आप table का नाम change नहीं करें अगर आप ऐसा करते हैं तो table upload नहीं होगी चाहिए तो आप practical करके देख लेना अब मैंने table को save कर लिया है इसको मैं open करता हूँ मेरे सामने table आगी देखिए इसको solo करना है formula लगा के तो देखिए एक्सल के अंदर हम कोई भी formula लगाते हैं यहां पर आया है गुप्ता कलो तो इस्टोर का जुलाई 2017 का वेतन विल उसका सुद्ध वेतन हमें निकालना है और मूल वेतन भी दिया है इसमें महगाई बत्ता भी निकालना है 10 परसेंट और पांच परसेंट फर उसके बाद सुद्ध वेतन निकालना है तो देखिए हमें क्या करना होँए पहले इसका महगाई बत्ता निकालने के लिए हम कौनसे formula का use करेंगे तो एक्सल के अंदर हम कोई भी फॉर्मूला लगाते हैं तो उसमें एकवल लगाना ज़रूरी होता है यहीं तो फॉर्मूला वर्क नहीं करेगा इस चीज़ का आप ध्यार रखें एकवल लगाके अब आप इस तेरह यार पांसे पर क्लिक कीजिए उसके बाद आपके सामने यह सी थ्री पाइब सेल का एड्रेस आ जाए उसकी बाद कितनी पर्सेंट हमें बत्ता निकलना है तो गुणा का चिन लगाई यहां पर दस पर्सेंट है तो दस टाइप कीजिए उसके बाद डिवाड़ का चिन लगाओ फिर हंड्रेट इस तेरह यार पांसो का दस इंगल सॉल्व करेंगे तो अब इसमें क्या करना है हमें इसी पर क्लिक करना है उसके बाद हम अपनी कर्जर को यहां पर लेके आते हो देखिए एक छोटे से प्लस में बदल गया है अब इसको हम ड्रेक करते हुए ऐसे नीचे तक लाते हैं यहां तक देगी सब का ओटोमे निकलते हैं तो फिर से बराबर का फॉर्म चिन तेरे यार फांसो फर क्लिक किया सी फाइब सेल का एड्रेस गुणा का चिन अब इसमें पांच परसेंट निगलना है तो पांच फिर बाग का चिन यानि डिवाइड का फिर अंडेड फिर एंटर देगिए 675 निकला इसका प प्रजर को यहां फर तब इदर कि आएगा देगे तो यह आ गया अब सुद्ध बेतन हमें निकालना है तो इन सब को में सम एड्ड करना हुआ तो फिर से वाइस प्रोसेस निकला अब सुद्ध बेतन है तो हमें एड्ड करना हुँगी और टेवल को समझ लेना है पहले हमें तो देगे मैंने क्या किया 13,500 पर किल्क किया तो इस पर यानि कि तीरहार पांच सो सी फाइब तीरह सो पचास डी फाइब और चैसो पिचकतर इपाइब एंटर किया टूटल निकलाया इनका एड़ किया दो फिर से वही ड्रेक करेंगे हम नीचे के लिए टूटल निकलाया है यहाँ पर आप अपना नाम डाली जैसे में मैंने टाइप किया था राम और और नमबर कुरपाई ठीक है अब यहां पर हमें टोटल भी निकालना है इसका तो इसको हम यहां से ऐसे ड्रैक करते हुए नीचे तकलाए और यहां पर एक option रहता है auto sum का एक कि तो इस पर किलिक किया हम नहीं ऑने देख यहां पर इंका टॉटल आ गया है फिरसे फिरसे अम इस अब इसपा किल्क करते हैं है फिरसे इसका टॉटल निकलाया हम इसका भी हम्तकलना है कि रसे कि यह दिकी सब का टोटल आगया हमारी एक्सल सीट शॉल्व हो गई अब यहां से हम सेब क्लिक करते हैं सेब हो गई है आप कंट्रोल एस दबाईए कि कंट्रोल एस अब हम इसका प्रिंट प्रिव्यू चेक करते हैं थोड़ा प्रिंट तो दिए जैसे हमारा फोटो कोपी का प्यूजे अब यहाँ पर हमारा वो टोटल वाला नहीं आ रहा है तो दीए तो मैंने टेबल को सॉल्व करके सेव कर दिया तो हम मैं फिर से जाता हूं मोजला फारफुक्स पर यहां से स्लेक्ट करता हूं टेबल को अपनी को देखें यहां पर यह और ओपन और फाइल अब देखें मान के चलो आप टेबल का नाम चेंज भी कर देते हैं तो कोई एक कफ़ड़ाने वाली बात नहीं है यह नाम दिया है न जीरो ग्यार एक से ट्रपल ए बगरा इसको कॉपी कीजिए और उसके जो एक्स्टेंशन नेम है जहां पर नाम डाला था आपने अपना या किसी चीज का पर इसी को पेश्ट कर दीजिए तो टेबल अपलोड हो जाएगी क्योंकि सेम एसाइई मेरे साथ हुआ था बगल वाले वाले वहिया थे एक जाम दे रहे थे तो उन्होंने नाम चेंज कर दिया था तो अपरेटर थ उसने यहीं से नाम कॉफी किया था टेबल का वो स्वरेज शीट का और उसमें पेश्ट कर दिया और उसको उसी नाम इस नाम से से शेव कर दिया उनका नाम चेंज करके तो वह अपलोड होगी अब मैंने इस टेबल को स्लेक्ट करके अपलोड फाइल पर क्रिक कर रहा हूं तो देखिए मेरी फाइल अपलोड सक्सेस्पुली हो गई यानि हमारा प्याले दिन का एक्जाम कंप्लीट हो गया अब हम बात करेंगे फिर से अब यह हमारा दूसरे दिन एक्जाम होगा तो हम क्या करेंगे फिर से वही प्रोसेस जॉन सिटी मुरेना इसके बाद अब हम जोब फूर यहां पर आया अपना रोल नंबर पास्वर्ड पिन सम्मिट कीजिए प्रोपाल वेरिफिकेशन कीजिए सही है तो आई कंफर्म नहीं तो बैक इसके बाद यहां पर मंगल फॉंट है मंगल फॉंटी रहेगा जो हम डिक अब जो हमारा सेकंड दिन एक्जाम होगा जोब फूर और फाइव का तो उसमें सी डवलू पीम की जोब फूर में डिक्टेशन बूल याई जोब फाइम में हंड़ डवलू पीम की और अभी हम लोग क्या करत to me Hindi translate करतें तो देखें मैं आपको बात बता diyorsun वहां पर है यृग जाम सेंटर में आपको कौपी पेज पर ट्रांसलेट नहीं करना हुगा से सीधां कंप्यूटर पर ट्रांसलेट करना हुगा असलेट से इंदी टैप करो और चैनल को است добав UK्ला में आपको यानों सी की डिक्टेशन में आपको चालीस मिनाट इंदी ट्रांसलेट करना के लिए मिलंगी और 100 की में 50 मिनट पिर से बता दूं इन्दी ट्रांसलेट आप डारेक्ट कंप्पूटर पर ही करेंगे पीज पर नहीं करेंगे क्योंकि प्रेंट आउट निकलेगा आपका और टाइमिंग रहेगी फूरी इसके अंदर ही करना है अब मैं प्रोसिस्ट पर क्लिक करता हूं तो और 80 की डिक्टेशन है तो वह 80 की स्पीड में ही बोली जाएगी न कम न ज्यादा और 100 की स्पीर´ंग बोली जाएगी न कम न ज्यादा सीम बैसे इफर इंस्ट्रक्षन है कि वगरा काम नहीं करेंगी अब मैं इसपर क्लिक करता हूं मैं आई हम टाय कना है तो दिके यांपर अब देगे मैं सवापदी महुद्य है अमारे सामने यह बात आई एक हम लोग का यह है मत अब देखिए हिंद्य ट्रांसलेट करने से पहले एक चीज आप देख लाएं जब भी हम अफ्लाइन एक्जाम देते थे तब हम टैप बटन का अप्योग करते थे लेकिन टैप बटन यहां पर बंद है तो अब क्या करेंगा हम ऐसी सिटुएशन में तो आप चाहें तो पांच बार इस बार का यूज कर सकते हैं एक डो तीन चार पांच ठीक है पांच बार इस बार का यूज कर सकते हैं इंड्य ट्रांसरेट करने से पहले एगर आपको जो आप से करेंगे उसमें एसे ही करें अगर करना चाहें तो नहीं तो आप डारेक्ट लिग ना हैं अब जैसे मेरा दूसरा आप से यहां से शुरू हो रहा हैं तो पिर से मैं यहीं से ऐसे इसे करके पाँच बार इस वार का यूज करके टाइप करूंगा जहां से मेरा पराग्राफ हो रहा है उसजगे पर और आप चाहें तो डारेक्ट भी लिख सकते हैं ये भी यह अपने पास option है क्योंकि मैंने तो पांच बार का यूज किया था वैसे और कि सेम ऐसी एंड्रेड का रहेगा एंड्रेड का इसमें बता जानी गया है उसमें वास टाइमिंग यहां पर पचास मिनट हो जाएगी और हिंदी डिक्टेशन एट असी लिखा है यहां पर हंड्रेड आ जाएगा जो फाइब आ जाएगा फूर की जोगे सेम प्रोसेस ऐसी रहेगी आपकी जैसी टाइमिंग पूरी होगी वैसे यह सम्मेट कर लेगा और वहां पर एक प्रेंट नगाल के देदेगा जिस पर आप आपके चेक होंगे कॉलेज में जहां पर भी आपकी घुपी चेक होगी वही होगी चकत तो मैं आसा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा अगर नहीं समझ में आया है तो कमेंट सेक्षण में आप कमेंट कर दें धन्यवाद